नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. हनुमान जी कर्ज से भी मुक्ति दिलाते हैं और हनुमान जी भूमि भवन का भी सुख दिलाते हैं। तो कर्ज से मुक्ति के लिए आइए हम आपको तीन नायाब टोटके बतलाएंगे, जिसको करने से आप बहुत हद तक कर्जों से मुक्त हो जाएंगे। लेकिन आपके दिल में भी ये चाहत होनी चाहिए कि आपको कर्जों से मुक्त होनी है। सबसे पहला उपाय है, जो बहुत ही जादुई सा उपाय है। अगर आप कर्जे से बहुत परेशान हैं, कर्ज उतर ही नहीं रहा और अभी के आधुनिक जीवन में कर्ज के बिना काम भी नहीं चलता है। घर लें, गाड़ी लें, बंगलो लें, फ्रिज, टीवी, हर चीज़ इंस्टॉलमेंट पे आता है। हर चीज़ का आप किस्त बना के कर्ज पे देते रहते हैं और कर्ज में फंसते चले जाते हैं। अगर आप जॉब करते हैं तो आपका महीने से तनख्वाह आ रहा है, आप दे रहे हैं, चलो भाई किसी तरह एडजस्ट हो जाएगा। लेकिन अगर आप व्यवसायी हैं और किसी महीने में अच्छा व्यवसाय चला, किसी महीने में ख़राब व्यवसाय चला, तब कर्जे चुकाने में परेशानी आती है। तो क्या करेंगे? अगर आपको लगता है कि लाभ नहीं हो पा रहा है, बहुत परेशान हैं आप, तब ऐसी दशा में तमाम प्रयास के बाद भी कर्जे ना उतर पा रहे हों, तब एक पान का पत्ता लें और पान का पत्ता बिल्कुल साफ सुथरा साबुत होना चाहिए, कहीं से भी टूटा कटा हुआ नहीं हो, दाग धब्बा भी नहीं हो, और पान के पत्ते का डंठल यहाँ पे निकाल दें। अब पूरा चिकना और साबुत पान का पत्ता आपको लेना है, यानी हरे रंग का, और छोटा या बड़ा कोई मायने नहीं रखता, आपको जैसा भी मिलता है एक खूबसूरत सा पत्ता ले लें। अब पान के पत्ते पर उस पर एक लौंग और इलायची रखें। आप चाहें तो दो लौंग रखिएगा और एक इलायची रख सकते हैं। पान के पत्ते को मोड़कर बिना बीड़ा बनाइए, चिकना साइड रखना है आपको, सीधा साइड। अब हर मंगलवार की शाम में हनुमान जी के मंदिर में अर्पित कीजिए। ये शुरू कर दीजिए आप, कुछ नहीं करना है आपको, पान का पत्ता सुंदर से लेना है, दो लौंग एक इलायची रखकर बीड़ा बनाइए, हनुमान जी को मंदिर में शाम में फ्रेश कपड़े पहन लीजिएगा और फिर जाके रखाइए। तीन महीने तक लगातार ऐसा करें। अगर कर्ज चुकाने के रास्ते नहीं बन पा रहे हैं तो इन तीन महीनों में कर्ज चुकाने के रास्ते बन जाएंगे और धन भी आने लगेगा। और आप, अगर आपकी नीयत साफ है तो आप आसानी से कर्ज भी चुका देंगे। तो ये थी पहला उपाय, बहुत ही नायाब, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही सिंपल सा, कोई भी आम व्यक्ति भी कर सकता है और परेशानियों से बचा रह सकता है। दोस्तों, होता क्या है, हम उपाय नहीं जानते और फंसते चले जाते हैं। अगर आप सही उपाय सही समय पे करते हैं तो जीवन की मुश्किलें आसान हो जाती है। दूसरा उपाय है, अगर आपके पास धन नहीं आ रहा है, कभी आता है कभी नहीं आता है, कभी बहुत आता है, और कभी-कभी तो बिल्कुल ही नहीं आता। आप परेशान हैं, ऐसी दशा में क्या करेंगे कि जीवन में जो धन की परेशानी है वो ठीक हो जाए। ऐसी दशा में आपको एक पान का पत्ता लेना है और इस पान के पत्ते पर चिकना साइड नीचे कर लें और वो जो खुरदरा साइड होता है यानी पीछे वाला एरिया, उसे ऊपर करें। अब इस पर गुलाब की, लाल गुलाब की पंखुड़ी रखें, पांच रख लीजिए, पांच पंखुड़ियाँ। अब दोनों हाथों से माँ दुर्गा को अर्पित कर दें। हर शुक्रवार को करना है, यानी पान के पत्ते के उल्टे साइड आपको पांच पंखुड़ी रखना है गुलाब की और दोनों हाथों से माँ दुर्गा को अर्पित करना है। आप चाहें तो घर में भी कर सकते हैं, मंदिर में भी कर सकते हैं, कोई बात नहीं है, कहीं भी कीजिए। हर शुक्रवार को कीजिएगा, धन आता रहेगा, धन की जो परेशानी है जीवन में वो दूर हो जाएगी। बहुत सिंपल सिंपल उपाय बताएंगे दोस्तों, कोई खर्च नहीं होगा, लेकिन आप जीवन में सफल जरूर होंगे। अगर आपका कोई बहुत बड़ा काम है, बहुत समय से रुका हुआ है, अटका हुआ है, आपका मकान नहीं बन पा रहा है, नौकरी में प्रमोशन नहीं हो पा रहा है, आपका बेटा सेटल नहीं हो पा रहा है, उसे जॉब नहीं लग रही, बेटी की शादी नहीं हो पा रही है, तब ऐसे में क्या करेंगे? जब जीवन में सारे रास्ते बंद हो जाएं, तब ऐसे में आपको एक पान का पत्ता लेना है। उसका जो चिकना वाला हिस्सा है उसे नीचे रखें और खुरदरा वाला हिस्सा ऊपर करें। अब उस पर दो लौंग रखें और दोनों हाथों से बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें और प्रार्थना करें कि जो आपके काम में रुकावटें हैं वो इस पान के पत्ते के साथ बह जाए। दो से तीन महीने के अंदर ही आपके काम के रुकावटें दूर होंगी और आपको काम में सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी। अब फिर आप पीछे मुड़कर नहीं देखिएगा। दोस्तों, ये उपाय आप कम से कम चाहें तो हर सप्ताह भी कर सकते हैं, आप चाहें तो हर महीने भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप अपनी सामर्थ्य के अनुसार कीजिए, जीवन की तमाम परेशानियां दूर जरूर होंगी। ऊपर वाले पे यकीन रखिए, उन्होंने अगर आपको बनाया है तो वो आपको रास्ता भी बताएंगे। दोस्तों, वैसे तो हम ये कर्जों पर टॉपिक रखे हैं, लेकिन आपको चूँकि हम अभी युवा वर्ग को ज़्यादा हम लोग हाँ, हमारे चैनल को फॉलो कर रहे हैं, तो आपसे हम अगर आपको एक ख़ास बातें बतलाना चाहेंगे। अगर आप जॉब आपको नहीं मिल पा रही है, बहुत परेशान हैं, तब एक टोटका कीजिए आप। देखिए, नौकरी का सामान्य मालिक होता है शनि और कुछ दशाओं में बृहस्पति भी होता है। नौकरी के लिए हल्के नीले रंग के कपड़े में आप फोटो खिंचवाइए या कम से कम नीले बैकग्राउंड पर फोटो खिंचवाइए। अब इसी फोटो को अपने फॉर्म में, एप्लीकेशन में लगाइए और पहले आप इस फ़ोटो को काम करने वाली जगह पर लगाइएगा जब आपका जॉब लग जाए, और इसके बाद आप फॉर्म भी लगाइए, फॉर्म में भी लगाइए, आपको लाभ होगा। ये टोटका बहुत ही अचूक है और इस टोटका को करने के बाद कहीं ना कहीं आपको सफलता मिलनी शुरू हो जाएगी। वैसे तो हम बहुत सारे टोटके आपसे शेयर करेंगे अगले वीडियो में, विवाह के लिए, विदेश यात्रा के लिए, धन के लिए, संतान के लिए, हर एक चीज़ की। लेकिन इसके पहले हम एक और आपसे कर्ज मुक्ति के उपाय बतलाना चाहेंगे। आपको करना क्या है? ये करना है आपको शनिवार के दिन। दोस्तों, उसके पहले ये जान लें, कर्ज लेने देने में सावधानी भी रखनी चाहिए। कभी भी शनिवार के दिन किसी से भी कर्ज मत लीजिए, क्योंकि शनिवार के दिन लिया हुआ कर्ज आप आसानी से नहीं चुका पाएंगे, बहुत धीरे धीरे आप चुका पाएंगे, यानी समय लेगा। और शनिवार को कर्ज के पेपर पर साइन भी मत कीजिए। किसी भी महीने की आठ, सत्रह, छब्बीस तारीख को कर्ज मत लें और ना ही कर्ज के पेपर पर ब्लैक कलर के पेन से साइन करें। आपको अगर कर्ज लेना बहुत ज़रूरी है तब सोमवार, बुधवार और शुक्रवार को कर्ज लें, क्योंकि इन दिनों लिया गया कर्ज बहुत जल्दी आप चुका पाते हैं, फटाफट चलता है और जल्दी समाप्त हो जाता है। अब मान लेते हैं कर्ज के जाल में आप फंस गए हैं, मुकदमा चल रहा हो इसी कर्ज के कारण, तब ऐसी दशा में क्या करेंगे? शनिवार के दिन एक नारियल का गोला ले आइए, उसको ऊपर से काटिए। नारियल का गोला मतलब जिसमें पानी नहीं होता है, सूखा नारियल। अब ऊपर से काट लीजिए, उसमें चीनी भरिए और ये जो आपने काट के हटाया है उस पार्ट को ऊपर से ढक दें। अब किसी भी पीपल वृक्ष के नीचे के या अपने घर में भी आप गमले में मिट्टी में दबा सकते हैं, लेकिन कोशिश कीजिएगा घर से बाहर दबाने का, ज़मीन में दबा दें। तीन शनिवार लगातार ये उपाय करें, प्रातःकाल करना है, आपको बहुत फ़ायदा होगा। और फिर आप हमें कमेंट में ज़रूर लिखिएगा कि क्या आपने कर्ज चुकाया इस उपाय से। दोस्तों, इसके अलावे आप अपने घर में अगर आप कर्जे से परेशान हैं तो सलाह लेकर एक मोती या ओपल धारण करें और नित्य सुबह शाम तीन बार घर में शंख बजाएं। अपनी वाई, बहन, बेटी, माँ से कहें कि वो आपके लिए, या आप चाहे खुद पढ़ सकते हैं तो पढ़िए, कनक धारा स्त्रोत का पाठ करें या फिर मिन ऋण मोचन मंगल स्त्रोत का पाठ करें। दोनों में से कोई एक भी कर सकते हैं, सुबह और शाम। यकीन मानिए आपका कर्ज उतर जाएगा। ऐसे संयोग बनने लगेंगे कि आप बहुत जल्दी कर्ज से मुक्ति हो पा जाएंगे। तो हम आपसे विदा लेते हैं। उम्मीद है आप कर्ज से मुक्त होकर एक सुखमय जीवन गुजारेंगे। धन्यवाद। हर हर महादेव। लाइक कर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे।